हेलो दोस्तों, आज हम आपके लिए लेके आए हैं एकदम चटपटी और टेस्टी सी नाश्ते की रेसिपी। तो चलिए फटाफट से शुरू करते हैं। तो गैस में हमने एक पैन रख दिया है। पैन में हम दो चम्मच तेल डाल लेंगे। गैस को लो पे ही रखेंगे और थोड़ा तेल को गर्म होने देंगे। उसके बाद आधी छोटी चम्मच इसमें जीरा डाल लेंगे और एक चम्मच हम सफ़ेद वाले तिल डाल लेंगे। अगर आप खाते हो तो डालेगा, नहीं तो स्किप कर दीजिए। और एक चम्मच अदरक और लहसुन को हमने ग्रेट कर लिया था तो उसे डाल देंगे और ये सारी चीज़ों को थोड़ा सा भून लेंगे। तो लो फ्लेम पे ही हम इसको भूनेंगे, गैस को ज़्यादा तेज़ नहीं करेंगे, नहीं तो ये एकदम से जल जाएंगे। तो ऐसे ही करके और थोड़ी देर के कुछ सेकंड के लिए इसे भून लेंगे। उसके बाद थोड़ा सा कड़ी पत्ता हम कट करके इसमें डाल देंगे और इसे भी इसी के साथ मसालों के साथ थोड़ा भून लेंगे। तो ये आप देखिए तो मसाले अच्छे से भुन गए हैं। थोड़ा सा हमने तीन चार हरी और लाल मिर्ची को कट कर लिया था तो उसे डाल देंगे। तो आप जो भी मिर्ची आप अच्छी लगे वही आप डालिएगा। आप लाल मिर्ची पाउडर भी डाल सकते हैं इसमें। तो इसको भी मिर्ची को भी इसी के साथ थोड़ी देर भून लेंगे। और उसके बाद एक कप पानी हमने लिया है तो एक कप पानी हम इसमें डाल देंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। तो ऐसे करके और गैस को मीडियम पे कर देंगे और इसमें नमक डाल लेंगे स्वाद के अनुसार। थोड़ा सा काली मिर्ची का पाउडर डाल लेंगे और इसे भी मिक्स कर लेंगे और इसमें एक उबाल आने देते हैं। तो ये उबाल आ गया है। उसके बाद हमने एक कप गेहूं का आटा लिया है, तो ये एक कप गेहूं का आटा हम इसमें डाल देंगे। तो एक कप ही हमने पानी लिया था और एक ही कप हमने गेहूं का आटा लिया है। तो इसको बढ़िया सी करके और ऐसे करके मसलते हुए और बढ़िया सा डो बना लेंगे। तो जिस कप से हम पानी लेंगे उसी कप से हमें आटा लेना है। तो ऐसे ही मसलते हुए कुछ देर लगेगी और ये बढ़िया सा डो बन जाएगा। ये एकदम से डो नहीं बनेगा, थोड़ा बिखरा बिखरा रहेगा क्योंकि ये गेहूं का आटा है और ज़्यादा पानी भी इसमें डालना नहीं है। तो ऐसे ही करके और गैस को लो पे रख के इसे बढ़िया सा पका लेते हैं। ऐसे ही करके बढ़िया सा मिक्स कर लेंगे। तो गैस को हम बिल्कुल भी तेज़ नहीं करेंगे, नहीं तो ये एकदम से जल जाएगा। तो ये आप देखिए बिल्कुल बढ़िया सा हमने मिक्स कर दिया इसको। तो इसमें पानी भी बिल्कुल भी कम नहीं है। तो अभी हम क्या करेंगे, गैस को लो पे कर लेंगे या फिर गैस को इस टाइम पे बंद कर लेंगे। और एक उबला हुआ आलू हमने लिया है तो उसको हम बारीक वाले ग्रेटर से ग्रेट कर लेंगे। तो आलू को हम ग्रेट ही करके डालेंगे क्योंकि इसमें कोई भी गुठली हमें नहीं चाहिए। तो ऐसे करके और पूरे आलू को हम ग्रेट कर लेते हैं। तो ये पूरे आलू को हमने ग्रेट कर लिया है। उसके बाद हम इसमें अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। तो हमने गैस को लो पे ही रखा हुआ था, तो इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे ऐसे करके, ताकि आलू और आटा जो है वो बढ़िया सा मिक्स हो जाए।
तो ऐसे ही कुछ देर तक हम ऐसे ही इसे मसलते रहेंगे तो बढ़िया सा डो बन जाएगा। तो ये आप देखिए डो बन के बिल्कुल तैयार हो गया है। तो अब गैस को बंद कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए रख लेते हैं। तो एक बाउल लिया हमने और उसमें ठंडा होने के लिए रख लेंगे। तो जब तक ये मतलब बिल्कुल ठंडा भी नहीं करना है, हल्का गुनगुना रहे तो तभी हम इस पे हाथ लगाएंगे, तभी हम इसको मसलेंगे बढ़िया सी करके। तो अब ये थोड़ा ठंडा हो गया है तो हमने धनिया की पत्तियां डाल देंगे इसमें बारीक कट करी हुई और उसके बाद इसे अच्छे से मसल लेंगे। तो जैसे हम आटे का डो लगाते हैं बिल्कुल वैसे ही हम गूँथ लेंगे इसको। तो ऐसे ही करके और थोड़ी कुछ सेकंड तक हम इसे बढ़िया सा सॉफ्ट कर लेंगे, क्योंकि ये अच्छा सॉफ्ट होगा तो तभी हमारा जो नाश्ता है वो बढ़िया सा सॉफ्ट सा बनेगा, एकदम बढ़िया टेस्टी सा। तो ऐसे करके और थोड़ा सा इसे बढ़िया सा मसल लेंगे। अगर चिपक रहा हो तो थोड़ा सा हाथों में आप तेल लगा लीजिएगा, तो ये बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा। तो ये आप देखिए बढ़िया सा मसल के हमने एकदम सॉफ्ट सा डो लगा लिया है। तो अब हम क्या करेंगे, हाथ में थोड़ा सा तेल लगा लेंगे दोनों हाथों में और उसके बाद जैसे हम रोटी की लोई लेते हैं बिल्कुल उतनी ही लेंगे और इसको ऐसे करके बढ़िया सा सेट कर लेंगे और गोल बना लेंगे जैसे रोटी के लिए बनाते हैं। तो ऐसे करके गोल बना के, तो आप चाहें तो इसे ऐसे ही भी बना सकते हैं या फिर टिक्की की तरह बना सकते हैं। तो हम इसको ऐसे ऐसे बना रहे हैं। तो इस इधर से एक उंगली से इसमें बढ़िया सा डिज़ाइन दे देंगे ऐसे करके। तो इसको बढ़िया सा इसको इधर को सेट कर लेंगे तो ये अच्छा सा बन जाएगा। तो ऐसे ही सारे बना लेते हैं। तो ये सारे ही बना के हमने तैयार कर दिए। तो चलते हैं गैस की तरफ। तो गैस में हमने पहले ही तेल गरम करने रख दिया था और तेल को थोड़ा तेज़ ही गरम रखेंगे, गैस को हाई पे ही रखेंगे, क्योंकि अगर कम पे रखेंगे तो ये ऑयली सी हो जाएंगे, इसलिए हम हाई फ्लेम पे ही इसको तलेंगे। जैसे हम पूरी के लिए तेल को रखते हैं बिल्कुल वैसे ही रखेंगे और इनको थोड़ी देर के लिए हम बिल्कुल भी छेड़ेंगे नहीं, थोड़ी एक, एक मिनट के करीब इसे ऐसे ही रहने देंगे और उसके बाद ही हम इसको पलटेंगे। तो ये आप देखिए बढ़िया सा कलर आने लग गया है। तो धीरे धीरे हम दो चार बार इसे पलटेंगे तो एकदम बढ़िया सी करारे से हो जाएंगे। तो ऐसे ही करके सबको पलट लेते हैं और गैस को हाई और मीडियम के बीच में ही रखेंगे। तो ऐसे ही दूसरी साइड से भी बढ़िया सा सिकने देंगे। तो दूसरी साइड से भी सिक गए हैं तो फिर से हम इसे एक बार और पलट लेते हैं।
तो ऐसे ही करके और अच्छे से इसे सेक लेंगे। तो ये आप देखिए बढ़िया से सिक के तैयार हो गए एकदम करारे से। वैसे भी इसमें जो आटा है और आलू है तो वो पके हुए हैं। तो अब क्या करेंगे, इसे निकाल लेंगे। तो एक छन्नी में हम इसे निकाल रहे हैं, जो भी तेल होगा तो वो कढ़ाई में ही गिर जाएगा। तो ऐसे ही करके और ये पूरा नाश्ता हमारा बन के तैयार हो गया है। अगर वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और कमेंट में हमें ज़रूर बताएं कि आपको ये नाश्ता कैसा लगा और आप हमारी वीडियो कहाँ से देख रहे हैं, तो वो ज़रूर बताइएगा। और इसे सॉस या चटनी या फिर ऐसे ही भी खाएंगे या चाय के शौकीन हैं तो चाय के साथ खाइएगा, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो एक बार ट्राई कीजिएगा। तो ये आप देखिए एकदम करारे से हैं बाहर से। Thank you.